वंदे मातरम, आप सभी का Network10 में स्वागत है। मैं हूं संजय गिरी गोस्वामी और आज हम इस विशेष चर्चा में बात करेंगे उत्तराखंड को लेकर। जी हां, उत्तराखंड को देवभूमि कहा जाता है और इस देवभूमि में अब धीरे धीरे इस तरीके की हम ये कहेंगे खबरें आ रही हैं, इस तरीके की बातें हो रही हैं कि यहाँ पर रोहिंग्या बसे जा रहे हैं, घुसे जा रहे हैं, घुसपैठ हो रही है और लगातार हम ये देख रहे हैं कि लगातार जो झुग्गी झोपड़ियां, अवैध कब्जे बढ़ते जा रहे हैं, उसे लेकर वहां आवाज उठ रही है, उसे लेकर अब जनमानस मांग कर रहा है कि आखिर इनका वेरिफिकेशन क्यों ना हो। और वास्तव में क्योंकि जो उत्तराखंड है वो हमेशा शांत रहा है, उत्तराखंड देवभूमि रहा है और यहाँ पर यहाँ पर सभी लोग भाईचारे के साथ लगातार रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से अब चीजें दिख रही हैं तो कहीं उत्तराखंड भी जहांगीरपुरी की तरह ना जले, ये एक महत्वपूर्ण मुद्दा है, महत्वपूर्ण बात है कि वास्तव में उत्तराखंड संवेदनशील है। उसी पर आज का ये विशेष जो कार्यक्रम है, विशेष जो चर्चा है करेंगे। सभी खास मेहमान हमारे साथ बनेंगे। उससे पहले देखिए एक खास रिपोर्ट।
उत्तराखंड देवभूमि है और यहाँ का माहौल हमेशा से शांत रहा है और उसकी सैन्य परंपरा रही है और समय-समय पर यहाँ बड़े जन आंदोलन भी हुए हैं। इसका असर दुनिया भर में देखा गया, लेकिन सुंदर प्राकृतिक वैभव वाले उत्तराखंड में अब ऐसी आशंकाएं हो रही हैं जो यहाँ के वातावरण को अशांत कर सकती हैं। दरअसल उत्तराखंड राज्य बनने के बाद यहाँ तेजी के साथ घुसपैठ और अतिक्रमण हुआ है। माना जा रहा है कि संदिग्ध प्रवृत्ति के लोगों को उत्तराखंड एक आसान ठिकाने की तरह नजर आने लगा है। गांवों कस्बों में भी ऐसे लोगों का फैलाव देखने लगा है जिनका यहाँ से कोई वास्ता नहीं था। आशंका ये भी जताई जा रही है कि बिहार यूपी के रास्ते होते हुए रोहिंग्याओं ने अपनी नजर इस क्षेत्र पे लगाई हुई है। माना जा रहा है कि रोहिंग्याओं ने पहले यहाँ के पुराने लोगों से अपने मेलजोल को बढ़ाया है और अब वह धीरे-धीरे इसे अपना ठिकाना बनाने लगे हैं। खासकर उस उत्तराखंड में जहां गांव के गांव खाली हुए हैं और जो सीमांत राज्य होने से बेहद संवेदनशील हैं, वहां बिना किसी पहचान के रहना इस राज्य के लिए खतरनाक है। दिल्ली, महाराष्ट्र में बड़ी संख्या में रोहिंग्याओं ने अपने अड्डे बनाए हैं और उसी तर्ज पर अब उत्तराखंड में भी वो अपना फैलाव चाहते हैं। रोहिंग्याओं के चलते हिंसा, तनाव, आगजनी की घटनाएं जगह-जगह देखने को मिल रही हैं, फिर वह चाहे पश्चिम बंगाल में हो या फिर हाल ही के दिल्ली का उपद्रव।
सरकार का ये मानना है कि चारधाम यात्रा में कोई संदिग्ध व्यक्ति आकर किसी तरह का उपद्रव न करे और उसके लिए हर यात्री के बारे में छानबीन जरूरी है। इसके लिए सरकार ये कदम उठाने जा रही है। सीएम पुष्कर सिंह धामी ने ये कहा कि सत्यापन की यह व्यवस्था किसी धर्म विशेष को ध्यान में रखकर नहीं की गई है, बल्कि इसका आशय पूरी यात्रा सीजन को बेहतर, सुरक्षित और सहज बनाना है। उत्तराखंड में अतिक्रमण और सरकारी भूमि पर कब्जा करने वालों के लिए कोई जगह नहीं है। यह राज्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगा है और इसीलिए हर तरह से इसकी सुरक्षा का माहौल बना रहना चाहिए। धार्मिक उन्माद, देश विरोधी हरकतें, दंगा फसाद और उपद्रव फैलाने की कोशिश करने वालों पर सरकार को कड़ा रुख अपनाना चाहिए। ये गंभीर मसला है, इसमें सियासत बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। स्पेशल डेस्क, network10।
और इसी पर हमारे साथ सभी खास मेहमान जुड़े हुए हैं। हमारे साथ शादाब शम्स जी हैं, प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के। हमारे साथ वरिष्ठ मथुरादत्त जोशी जी हैं, वरिष्ठ कांग्रेसी नेता हैं, प्रवक्ता हैं। हमारे साथ जितेंद्र अंतवाल जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं उत्तराखंड से। आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सबसे पहले जितेंद्र जी आपके पास आना चाहूंगा। जितेंद्र जी, वर्तमान में अगर आप देखें, क्योंकि बात उत्तराखंड की हो रही है और हम इसलिए कह रहे हैं संवेदनशील उत्तराखंड कि वास्तव में अगर उत्तराखंड को देखें तो बड़ा शांत रहा है और उत्तराखंड का मुसलमान और उत्तराखंड का हिंदू आपस में एकजुट रहा है। कभी भी किसी प्रकार का दंगा भले ही पूरे देश में कहीं हुआ हो, लेकिन उत्तराखंड के अंदर उसका कोई असर नहीं हुआ और लगातार ये परंपरा रही है कि वहां आपस में मिलजुल कर रहते हैं। लेकिन अब परिस्थितियां ऐसी दिख रही है कि बाहरी जो तत्व आए हैं, असामाजिक तत्व वहां आए हैं, उसमें कहा गया है, ऐसा बताया जा रहा है कि रोहिंग्यास भी हैं और भी घुसपैठिए वहां पर हैं, तो कहीं ना कहीं वो उस माहौल को खराब करना चाह रहे हैं और जो वो भाईचारा है उस पर कहीं ना कहीं चोट करने की फिराक में है या उस तरीके की स्थितियां बनती दिख रही है। उसे लेकर एक वहां पर मुहिम चलनी चाहिए वेरिफिकेशन की। उसके अलावा जो अवैध कब्जे होते जा रहे हैं, जो लगातार झुग्गी झोपड़ियां बनती जा रही है, उसे लेकर भी सवाल उठ रहे हैं। क्या कहेंगे आप जी?
जहाँ तक आपने बात करी है, अभी अपने जिक्र किया हिंदू और मुस्लिम का, मैं दरअसल इससे थोड़ा अलग चीज़ों को देखता हूँ कि ये ये तो एक वो हो सकता है कि यहाँ मतलब सब भाईचारा अच्छा रहा, सब कुछ ठीक रहा, लेकिन जो अभी आप देखोगे पिछले कुछ सालों का, आठ दस साल का ही हम अगर रिकॉर्ड निकाल कर देखें, और मैं केवल देहरादून की बात करता हूँ, मैं अभी फिलहाल बाकी उत्तराखंड को अलग भी रखता हूँ, तो देहरादून में, देहरादून को देश के जो बड़े अपराधी हैं उन्होंने अपनी शरणस्थली बना दिया है। और सिर्फ देहरादून नहीं, अभी हाल ही में उधम सिंह नगर में एसटीएफ ने पकड़े हैं जो आतंकवाद से जुड़े हुए कुछ लोग रहे। उसी तरह देहरादून में कुछ साल पहले जो है नाभा जेल ब्रेक के जो बड़े दुर्दांत वो थे वो यहाँ से पकड़े गए हैं। दत्ता सावंत जो मुंबई के ट्रेड यूनियन लीडर थे महाराष्ट्र के, उनके जो हत्यारोपी थे वो कई साल देहरादून में शरणस्थली बनाकर यहाँ रहे और शांत जीवन बिता रहे थे, किसी को भनक भी नहीं थी, वो पुलिस ने यहाँ से पकड़े। यानी कि जो देश में बड़ा क्राइम करके आता है उसके लिए आसान शरणस्थली इस समय उत्तराखंड हो रखा है, इस समय नहीं पिछले कई सालों से। तो इसलिए ये वेरिफिकेशन ड्राइव तो केवल इस समय चारधाम यात्रा के मद्देनज़र चल रहा हो, यहाँ तक सीमित नहीं रहना चाहिए, ये सतत चलना चाहिए। और इसलिए चलना चाहिए कि ये सीमांत क्षेत्र है, हमारी सीमाएं चाइना जैसे देश से हमारी सीमा लगती है, हम सीमांत गांव हमारे तमाम खाली हो रहे हैं। अच्छा, इस बीच में जो है जो आपने अभी जिक्र किया कि यहाँ हिंदू और मुस्लिम सदैव वो रहे, सादाब भाई यहाँ बैठे हैं, मथुरा जी हैं, सभी लोग इसके गवाह हैं कि देहरादून हो या उत्तराखंड हो, कहीं भी कोई किसी तरह की अप्रिय स्थितियाँ कभी उत्पन्न नहीं हुई है। पूरा उत्तराखंड मूवमेंट चला, सबने साथ मिलकर लड़ा। लेकिन राज्य बनने के बाद और पिछले मेरे ख्याल में एक आध दशक के भीतर जिस तरह से जो जनसांख्यिकी परिवर्तन हुआ है, उसके बाद कई सारी ऐसी घटनाएं, छोटी मोटी घटनाएं अभी बहुत बड़े रूप में नहीं आई हैं, लेकिन छोटी मोटी घटनाएं, अभी रुड़की वाला दो चार पाँच सात दिन पहले घटना हुई है, या देहरादून में भी एक प्रयास इस तरह का हुआ है, दोनों तरफ से हुआ या एक तरफ से हुआ, ये कहना अभी मुश्किल है, लेकिन इस तरह का एक प्रयास यहाँ भी हुआ। तो ये कहने का मतलब ये कि इस तरह के तत्व धीरे धीरे घुसपैठ कर रहे हैं और अपनी संख्या बढ़ा रहे हैं कि जिनसे जो है यहाँ की शांति को खतरा हो सकता है, भविष्य में हो सकता है, अभी तो नहीं है। तो इसलिए ये सारी चीज़ें किया जाना बहुत ज़रूरी है और इस पर सरकार को ये भी देखना पड़ेगा कि यहाँ जो जनसांख्यिकी परिवर्तन हो रहा है, जो डेमोग्राफिक चेंज हो रहा है, उसको किस तरह से रोका जा सके। क्योंकि उत्तराखंड की जो मांग थी वो समस्याओं को जो जंगल, जल जंगल ज़मीन के अलावा जो बड़ा कारण था वो यहाँ का पहचान थी, जो यहाँ की सांस्कृतिक पहचान है, जो यहाँ की सामाजिक पहचान है, वो पहचान कहीं विलुप्त ना हो, कहीं धुंधली ना पड़े, वो कहीं खो ना जाए। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि कुछ सख्त कदम तो उठाना ही चाहिए, और खासकर ज़मीनों को लेकर।
नहीं, बिल्कुल, और यही सख्त कदम की बात हो रही है कि वो कदम क्या होने चाहिए। मथुरादत्त जोशी जी, अगर हम बात करें पर्वतीय क्षेत्रों पर जब पलायन हुआ उसके बाद से बहुत सारे लोग नीचे से ऊपर गए, उसे लेकर भी ये सवाल रहा कि वास्तव में वो लोग कौन है, क्या वो वास्तव में उत्तराखंड के निवासी हैं, या यहाँ एक और बात है, उत्तराखंड के निवासी के साथ साथ क्या वो भारत के भी निवासी हैं, ये भी एक सवाल है। उसे लेकर भी जिस तरीके के कार्यक्रम चलने चाहिए थे वो चलते नहीं दिखे। और एक और बात यहाँ बड़ी अहम हो जाती है कि अगर पक्ष विपक्ष की जब बात आती है, पक्ष अगर कुछ करे, सरकार अगर कुछ इस पर आ, फैसला लेती है या कुछ कार्रवाई करती है, तो वहां पर विपक्ष एक जाति धर्म को लेकर फिर वहां पर खड़ा हो जाता है कि ये सब गलत चल रहा है। जबकि अगर आप देखें आज की स्थितियों में नैनीताल हो, हरिद्वार हो, देहरादून हो, यहाँ तक कि रुद्रप्रयाग, पौड़ी जैसी जगह हो, वहां पर इस तरीके की समस्याएं आई हैं कि अवैध लोग घुसपैठ कर रहे हैं, उनका कोई वेरिफिकेशन नहीं है, इस तरीके की चर्चाएं भी चल रही हैं। तो आपका नजरिया इस पर क्या है? जी
देखिए गोस्वामी जी, संजय जी, हमारा तो बिल्कुल साफ नज़रिया है, सरकार को चौकसी बरतनी चाहिए, असामाजिक तत्वों की घुसपैठ नहीं होनी चाहिए। कोई व्यक्ति बाहर से आ रहा है तो उसको सरकार को चेक करना चाहिए। ये देवभूमि है, उत्तराखंड है, यहाँ पर बहुत शांतिपूर्वक तरीके से लोग रहते हैं। देशी नहीं विदेशी लोग भी यहाँ पर आते हैं कि आराम मिलेगा, शांति मिलेगी, कानून व्यवस्था ठीक रहती है, इसलिए उत्तराखंड का एक अलग महत्व है। लेकिन दुर्भाग्य मैं ये कहूँगा कि विगत पाँच वर्षों से उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और आठ वर्षों से केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। अगर कोई अवैध घुसपैठ हुई थी, मैं हुई थी शब्द कह रहा हूँ 2017 से पहले भी कोई घुसपैठ हुई थी, कोई अवैध तरीके से व्यक्ति यहाँ पर रह रहा है, तब क्यों नहीं सरकार को याद आई कि ये क्यों छानबीन क्यों नहीं करती सरकार उसकी?
जी,
सरकार को चाहिए वो छानबीन करे, उनके आधार कार्ड चेक कर ले, उनकी पहचान पत्र चेक कर ले, उनकी पहचान करे। इस तरीके से कह के नहीं बात बनेगी कि साहब कोई व्यक्ति आएगा तो हम उसकी चेकिंग करेंगे या वेरिफिकेशन करेंगे या हम ये करेंगे वो करेंगे। ये सब कहने की मैं समझता हूँ शासन तंत्र में बैठे हुए लोगों को आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। शासन तंत्र में बैठे हुए लोगों पर तो तमाम सूचनाएं आ जाती हैं कि दिन भर की क्या घटना हुई। प्रत्येक जनपद का कप्तान चीफ सेक्रेटरी को और चीफ मिनिस्टर को और गवर्नर को तीन जगह रोज रिपोर्ट जाती है, और गृह मंत्री जिस प्रदेश में है तो गृह मंत्री को भी जाती है, गृह सचिव को जाती है, डीजीपी को रिपोर्ट जाती है। दिन भर में पिथौरागढ़ में फला फला घटना हुई या फला आदमी आया है या संदिग्ध व्यक्ति घूम रहा है, हमने उसको देखा है, या हम उसमें क्या कार्रवाई करें, निर्देश दें, ये सब चीज़ें, ये सारी रिपोर्ट सरकार के पास आती है। और आज सरकार का मुखिया ही कह रहा है कि हम वेरिफिकेशन करेंगे। भाई आप साल भर से क्या कर रहे थे? धामी जी को सात महीने आठ महीने तो मुख्यमंत्री बने हुए हो गए। अगर कोई रोहिंग्या आप कह रहे हो आए, रोहिंग्या शब्द ही मुझे तो ताजुब लगता है, ये क्या होते हैं हम तो समझते नहीं है। ये आ रहे थे तो चेक क्यों नहीं किया इनको, कर लेते। और अभी भी समय है, और हम कह रहे अगर कोई गलत व्यक्ति आ रहा है आप बिल्कुल बाहर करिए, कांग्रेस पार्टी आपका साथ देगी, आपका समर्थन करेगी। उत्तराखंड में असामाजिक तत्वों की कोई आवश्यकता नहीं है, कानून व्यवस्था खराब करने वालों की कोई आवश्यकता नहीं है। ये चार धाम यात्रा अभी शुरू हो रही है, कैलाश मानसरोवर यात्रा आपकी शुरू हो रही है, और यहाँ के पर्वतीय क्षेत्र के गांव के गांव खाली हो रहे हैं।
उस तरफ तो सरकार का ध्यान है नहीं। हालांकि एक सरकार ने पिछले विगत वर्षों में एक पलायन आयोग बनाया था, वो पलायन आयोग खुद ही अपना पलायन करके गाजियाबाद पहुंच गया है। उसमें क्या कहें क्या न कहें, ये तो सरकार की असंवेदन असंवेदनशीलता है, सरकार की संवेदनहीनता है कि वो काम ही इस तरीके के कर रही है। लेकिन यहाँ पर हमारा साफ कहना है, अगर कोई असामाजिक तत्व आ रहा है, सरकार बयानबाजी कम करे, काम करे, ऐसे लोगों पे निगरानी रखे, ऐसे लोगों को निकाल के बाहर करे, उनकी चेकिंग करे, तब जाके कुछ होगा कि हाँ सरकार काम कर रही है।
अच्छा जोशी जी, एक सवाल और है आपसे जोशी जी, इसमें हाँ बिल्कुल यही साम जी सांप्रदायिक ध्रुवीकरण, इसी बात पर एक और है कि विपक्ष हर जगह बोलता है और बोलना भी चाहिए क्योंकि मजबूत विपक्ष का होना बहुत जरूरी है, लेकिन विपक्ष कभी यह नहीं करता कि जो अवैध वहां पर झुग्गी झोपड़ियां सब बसे जा रही हैं तो वहां विधायक उनके भी रहते हैं, क्यों वो आवाज विपक्ष नहीं उठाता कि भाई ये जो बन गई हैं, ये बस गए हैं, इनको देखा जाए, उससे लेकर भी विपक्ष का हंगामा जरूरी है, उससे लेकर भी विपक्ष को आगे आना चाहिए, इसकी कमी देखी जाती है।
नहीं तो ये भाषणबाजी करके, सांप्रदायिक ध्रुवीकरण करके, धर्म और की राजनीति करके। संजय जी आप तो संजय जी आप तो विद्वान पत्रकार हैं और बहुत पुराने पत्रकार हैं, आपका लंबा अनुभव है। आप तो ये ये, ये शब्द कह के हम पर अन्याय कर दे रहे हैं। हमने तो हर हमेशा आवाज़ उठाई है। मैंने इसलिए कहा कि अगर 2017 से पहले हमने कोई गलती की थी, 2017 के बाद तो ये सरकार है ना, उखाड़ फेंके ना, बाहर करे ना उनको। आप देहरादून की मलिन बस्तियों की चेकिंग कर लेते ना, सरकार कौन मना कर रहा है इनको, किसने इनको रोका? मैंने कहा इनकी पुलिस इनकी, प्रशासन इनका, इंटेलिजेंस इनकी, केंद्र की आईबी इनकी, केंद्र की सीबीआई इनके अंडर में, सारे लोग तो इनके अंडर में करें ना कार्रवाई, कोई मना नहीं कर रहा है। मैं बिल्कुल खुले मन से, खुले दिल से कह रहा हूँ, शादाब भाई बैठे हैं, मेरा संदेश अपने मुख्यमंत्री जी को पहुंचा दें कि हम खुले दिल से साथ देने को तैयार हैं, आप कार्रवाई करिए, ये बयानबाजी मत करिए। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि बयानबाजी करके काम उल्टा होता है। आप किसको कह रहे हैं? आप तो चीफ सेक्रेटरी को कहते कि भाई ये चीज़ें आ रही हैं, आप चेक करिए, करिए इस पर करिए। आप नारसन में एक एक बैरियर डलवा दीजिए ना, क्या फ़र्क पड़ रहा है आपको?
जी शादाब जी, शादाब जी, मथुरादत्त जोशी जी कह रहे हैं कि बयानबाजी करने की जगह आप लोग काम कीजिए और पूरी की पूरी कांग्रेस आपके साथ खड़ी है, क्योंकि बात उत्तराखंड की हो रही है और बात उत्तराखंड के अंदर जो संवेदनशील उत्तराखंड है उसकी हो रही है, यहाँ शांति की हो रही है, देवभूमि है उत्तराखंड।
<coughs> जहाँ जहाँ आपकी सीमाएं लगती हैं, जो लोग बाहर से आ रहे हैं उनकी चेकिंग वहीं से हो जाए जिस तरह के लोग आ रहे हैं।
शादाब भाई, तो इस पे जवाब दीजिए कि वास्तव में उत्तराखंड की जो संस्कृति है, सभ्यता है, जो उत्तराखंड की शांति है, इसे बचाने के लिए जिस तरीके की पहल होनी चाहिए थी उसमें देरी हो गई। और हमारे साथ इसी बीच में विशाल चौधरी जो आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता हैं वो भी जुड़ चुके हैं और सुरेंद्र जी भी हमारे साथ समाज सेवी हैं, वो भी जुड़ चुके हैं। शादाब जी बोलिए।
जी जी जी। संजय भाई, ये कांग्रेस वैसे ही हमारे साथ खड़ी है जैसे यूएन में पाकिस्तान आतंकवाद के खिलाफ हमारे साथ खड़ा होता है। ये वही बिल्कुल उसी तरह से साफ साफ नजर आ रही है कांग्रेस। आज आदरणीय मथुरादत्त जोशी जी अभी कह रहे थे कि अगर हमने बसा दिया है तो आप उखाड़ के फेंक दीजिए। भाई बसाया क्यों, यही तो सवाल है। ये अगर मगर की राजनीति कब तक करते रहेंगे, कब तक सच का सामना करने से बचते रहेंगे? आपको सच का सामना करना पड़ेगा। आज मेरे मुख्यमंत्री अगर ये कह रहे हैं कि हम डेमोग्राफिक डेमोग्राफिकल चेंज हो रहा है और हम आ, आ, पूरी ईमानदारी के साथ आ, आ, चेकिंग कराएंगे, एक अभियान चलाएंगे, तो इसमें मुझे लगता है किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
ड्रिल कर रहे हैं। संजय भाई, ये डिबेट को ड्रिल कर रहे हैं। ये कहाँ कहा मैंने कि मैंने कहा अगर हमसे कोई बात होगी ऐसी तो ये पांच साल से क्या कर रहे थे?
मैंने कहा अभी आप, आप मुझे बोलने देंगे, आप बोले, मैंने बड़ी इत्मीनान से सुना आदरणीय आपको।
ये ये बयानबाजी करेंगे, भाषणबाजी करेंगे, काम कुछ नहीं करेंगे।
मैंने कहा आप, आपने बोला, मैंने बड़ी इत्मीनान से आपको सुना, आप जरा मुझे बोलने दीजिए, आपका समय आएगा तो बोलिएगा।
मैं मैं नहीं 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 आप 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 ना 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 बिल्कुल नहीं, जरा सुन लीजिए, अरे सुन लीजिएगा, अरे सुन लीजिए, सुन लीजिए।
आप तो अभी से बौखलाना शुरू हो गए, अभी तो मैंने बोलना शुरू नहीं किया आदरणीय मथुरादत्त जोशी जी। आप अब, मैं अभी आपका समय आएगा तब सुनाइएगा।
मैं मैं बौखला नहीं रहा हूं, मैं बौखला नहीं रहा हूं, मैं
जनता सुन रही है आपको, जनता देख रही है आपको, हमें मत
अच्छा
आपको आधा
सुनाइए, जनता सुन रही है, जनता जवाब
अच्छा शादाब भाई, शादाब भाई
आप
देगी।
एक
अभी
बिल्कुल सुन लीजिए,
सवाल कर रहे हैं वो।
तो मैंने बोलना शुरू नहीं किया।
बिल्कुल सुन लीजिए। आप आप जरा आप आप अपने ना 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 आप नहीं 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 मेरा
शादाब भाई सवाल सुन लीजिए उनका। जी बोलिए
जी
मेरा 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 सख्त ऐतराज है।
मथुरा जी, बताइए क्या सवाल है आपका।
मैंने कहा पांच साल से जो सरकार, जो पांच साल से जो सरकार सत्ता में है, वो सरकार कर क्या रही थी पांच साल में? आज याद आ रही है? आज आज फिर जब चारधाम यात्रा चल रही तब याद आ रही है। मैं इसलिए कह रहा हूं, मैंने कहा, मैं फिर अपने शब्दों को दोहरा रहा हूं, अगर हमने अगर अगर हमने बसाया भी था, करो ना बाहर, हम कहां मना कर रहे, मत करो।
चलिए शादाब भाई जवाब दीजिए अब। जी
<coughs> गलती हुई होगी हमसे, चलो मान लेते हैं।
ठीक है सर, हो गया ना।
बोलिए शादाब जी, बोलिए।
बहुत बहुत धन, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
आप में हिम्मत है तो बाहर कर लो अब, लेकिन भाषणबाजी मत करो।
मथुरा जी सुन लीजिए, अब सुन लीजिए फिर उसके बाद जवाब दीजिएगा।
मैं कह रहा अब थोड़ा देर शांति रखिएगा जरा।
बोलिए शादाब भाई बोलिए।
खांसी हो गई, तो पानी पी लीजिए। जी मैं ये कह रहा हूँ कि चलिए ये अच्छी बात है कि ये स्वीकार कर रहे हैं कि अगर हमने बसाया भी था तो आप बाहर निकाल दीजिए, बिल्कुल निकालेंगे, छोड़ेंगे नहीं। जो जो फंसेगा, जो जो आता रहेगा, जो गलत तरीके से अवैध तरीके से यहाँ रह रहे होंगे, किसी छोड़ेंगे नहीं किसी को। और ये इनडायरेक्ट वे में जो आप कह रहे हैं हमने तो रोहिंग्या देखे भी नहीं, हमें तो पता भी नहीं, यहाँ तो कुछ हमें पता ही नहीं आ रहा है, यहाँ कोई डेमोग्राफिकल चेंज हो रहा है। भाई पूरा पहाड़ देख रहा है, पूरे पहाड़ को समझ में आ रहा है, लेकिन कांग्रेस के नेताओं को ना दिखाई दे रहा है ना समझ में आ रहा है। हमें दिखाई दे रहा है, जनता ने हम पे विश्वास किया है, हम इसे सही करेंगे, पूरी ईमानदारी से सही करेंगे। चार धाम यात्रा को सुरक्षित बनाने के लिए पूरी ईमानदारी से एक एक व्यक्ति का वेरिफिकेशन किया जाएगा, नहीं छोड़ा जाएगा। ये हमारे पहाड़ के लोगों की आजीविका का विषय है, ये पहाड़ की खूबसूरती का विषय है। और मैं बहुत धन्यवाद दूंगा, उत्तराखंड अपने आप में एक बहुत खूबसूरत देवभूमि है। यहाँ हम हमेशा से मिलजुल के रहे और मैं तो ये भी हम लोग कोशिश करेंगे कि सन उन्नीस सौ पिचासी वाली लाइन को हम आगे बढ़ाएं कि जो पिचासी के बाद उत्तराखंड में आया आ, उसकी लाइन अलग रहेगी, जो पिचासी से पहले के यहाँ लोग हैं कम से कम उन्हें असली उत्तराखंडी माना जाए। अवैध, इसमें कोई शक नहीं है कि आरामगाह बन गई है। और आ, जो क्रिमिनल्स जिनको जिनको भी प्रताड़ित किया जा रहा है, वहां जब लगता है कि जेल जाएंगे या गोली पड़ेगी तो अपनी जान बचाने के लिए देवभूमि उत्तराखंड आ जाते और यहाँ आके अपनी हरकतों से वो कहीं ना कहीं यहाँ डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे हैं। मेरे मुख्यमंत्री, युवा मुख्यमंत्री में दम है और वो दम साफ साफ दिखाई दे रहा है। युवा मुख्यमंत्री ने कह दिया पूरी ईमानदारी के साथ वेरिफिकेशन होगा, कोई लोक लिहाज नहीं की जाएगी, जो सही होगा उसे छेड़ा नहीं जाएगा और जो गलत होगा उसे छोड़ा नहीं जाएगा। इसीलिए कहा कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी अगर फ्लावर है तो फायर भी है। ये फायर जो है ना वो अब दिखाई देगा उन शरारती तत्वों को जो यहाँ की आबो हवा को खराब करना चाहते हैं, उन शरारती तत्वों को जो यहाँ डेमोग्राफिक जो डेमोग्राफिकल चेंज है उसे करना चाहते हैं, जो पैसे लेके यहाँ माहौल को खराब करना चाहते हैं, ऐसे लोगों को बख्शा नहीं जाएगा। और इसलिए हम आगाह कर रहे हैं विपक्ष को, गलत लोगों का साथ देने की कोशिश भी मत कीजिएगा, नहीं तो गंभीर परिणाम भुगतने पड़ेंगे।
और कहीं ना कहीं शादाब भाई एक चीज है, इस पे भी जवाब दे दीजिए कि जी शादाब जी, शादाब जी जब भी कोई ऐसी बात होती है, जब भी कभी ये बात होती है कि भाई चलिए वेरिफिकेशन करते हैं या यहाँ रोहिंग्याज हैं या बांग्लादेशी घुसपैठिए हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, उसे लेकर ये क्यों कह दिया जाता है कि ये मुस्लिम है उत्तराखंडी, जबकि उत्तराखंड के मुस्लिम जो हैं वो तो स्वाभिमानी है, वो इस तरीके की चीज़ों में आएंगे नहीं। दूसरी बात, उन्हीं के हक में तो डाका डाल रहे हैं वो लोग, तो ये तो फर्ज बनता ही है कि सरकार उनके लिए कदम उठाए।
नहीं नहीं, हम देखिए, मेरे मुख्यमंत्री ने, मेरी सरकार ने किसी धर्म विशेष को ना टारगेट किया है, ना हमने किसी धर्म विशेष की बात की है। हमने केवल और केवल इतना कहा, जो भी व्यक्ति मेरे यहां आके, अब जब हमने एनकाउंटर किए तो हमने कोई उसमें भेदभाव नहीं किया। जहां दुबे का एनकाउंटर हुआ वहां कई दूसरे धर्मों के लोग भी थे, तो इसमें कोई बात नहीं। क्रिमिनल का कोई धर्म नहीं होता, असामाजिक तत्व का कोई धर्म नहीं होता, दंगा करने वाले का कोई धर्म नहीं होता। जो हिंदुस्तानी नहीं है उसके लिए हिंदुस्तान में कोई जगह नहीं है। अगर आना है तो पासपोर्ट के साथ आइए, मोस्ट welcome. Pakistan से आए, बांग्लादेश से आए, कहीं से आओ, पा, पासपोर्ट के साथ आओ, लीगल तरीके से आओ। लेकिन इलीगल आएगा, कोई घुसपैठिया बन के आएगा, गलत तरीके से आएगा, अपनी पहचान छुपा के दूसरी पहचान बता के यहाँ आएगा, वो कौन है, वो क्या सोच, किस षड्यंत्र के साथ आ रहा है, क्या वो मेरी राष्ट्रीय सुरक्षा के साथ खिलवाड़ करना चाहता है, क्या वो यहाँ दंगे फैलाना चाहता है, क्या वो यहाँ के एटमॉस्फेयर को खराब करना चाहता है, ये बड़े गंभीर विषय हैं। और मैं बहुत ईमानदारी से इस बात को कह रहा हूं, मेरी पार्टी राष्ट्रवादी विचारधारा को लेकर आगे बढ़ रही है। मेरे मुख्यमंत्री इस प्रदेश को लेकर बहुत संवेदनशील हैं। अड़ोस पड़ोस में जो सीमाएं हमसे लगती हैं वहां कई बार कई क्रिमिनल्स जो दूसरी तरफ आ, गंद, अपनी गंदगी फैला के अपनी जान बचा के यूपी से भाग के इधर आ रहे हैं, महाराष्ट्र से आ रहे हैं, पश्चिम बंगाल से आ रहे हैं, उन लोगों के लिए मेरे उत्तराखंड में कोई स्थान नहीं है। हम क्रिमिनल मुक्त उत्तराखंड रखेंगे। युवा मुख्यमंत्री अभी फ्लावर वाली नीति पे चल रहे हैं, जिस दिन फायर वाली नीति पे आएंगे उस दिन एक भी अपराधी इस प्रदेश में आपको दिखाई नहीं देगा।
चलिए, कोई ड्राइव चलेगी ये तो आप कह रहे हैं। हमारे साथ सुरेंद्र जी भी हैं, हालसी जी। आ, बिल्कुल शादाब भाई आपके पास आऊंगा, जरा। सुरेंद्र जी से सुन लेते हैं। बड़े जी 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 हमारे साथ सुरेंद्र जी हैं।
वो एनकाउंटर सिस्टम यहां भी शुरू होने में देर नहीं लगेगी।
हालसी जी, क्योंकि आप थोड़ी देर से जुड़े, बहुत सारी चीज़ें आपके सामने हैं। हम ये कह रहे हैं कि जिस तरीके की खबरें आती हैं पहाड़ से, गांव के गांव ऊपर खाली हो रहे हैं और उसके बाद कुछ लोग वहां नीचे से जा रहे हैं, बस रहे हैं, अचानक से वहां पर भी बहुत सारी चीज़ें दिखने लगती है, तो एक कहा कि घुसपैठ हो रही है, इस तरीके की संभावनाएं जताई जा रही हैं, इस तरीके की बातें चल रही हैं, तो उसे लेकर उत्तराखंड जो संवेदनशील उत्तराखंड, ये एक हमने एक उसको आज बोला है, कैसे आप देखते हैं इस तरीके की घटनाओं को और उन पर रोक लगना कितना जरूरी है?
गोस्वामी जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने एक बहुत ही संवेदनशील विषय को आ, आ, उठाया है और ये आ, सच में बहुत ही संवेदनशील विषय है। मैं लगातार पहाड़ में रहता हूँ और पहाड़ की एक्टिविटी में रहता हूँ, तो पहाड़ में जो जो भी लोग ये घुसपैठ कर रहे हैं, ये घुसपैठ किसी माध्यम से कर रहे हैं। ये घुसपैठ कुर्सी बेचने से जाने बेचते हुए फेरी वाला जाते हैं, ये गद्दे बेचने वाले बन के जाते हैं, ये चूड़ी बेचने वाले बन के जाते हैं। पर सबसे बड़ा विषय ये है कि किसी का भी वहाँ पर वेरिफिकेशन नहीं होता किसी, और ये बहुत ही चिंता का विषय है। जिन जिस देवभूमि में पहाड़ों में घरों में ताले तक नहीं लगते थे, अभी तक हम, मेरी उम्र चौवालीस साल की है, मैंने कभी भी अपने घर पे ताला नहीं देखा। बट आज के आज के परिप्रेक्ष्य में अगर देखें तो वहाँ पर घरों में जाके लूटें होने लगी। ये सिर्फ कहीं ना कहीं जो लोग जिन वेरीफाइड नहीं है उनकी एंट्री है। और आज कई गांवों में देख, देखा जाए तो बहुत बड़ी वारदातें भी होने लगी। पीछे एक गांव का सुनने में आ रहा था, किसी बुजुर्ग महिला की हत्या करके सारा सामान लूट लिया। तो वो लोग पहले दिन में फेरी वाला बन के सारा सर्वे करते हैं और रात को या कभी ना कभी जब अचानक मौका देखते हैं तो ये वारदात करते हैं। तो हमारा तो, मैं तो ये भूमि इसकी भूमि जो कानून की मांग कर रहे हैं हम, तो उसमें एक विषय ये भी रखा है कि अगर कोई व्यक्ति बाहर से वहाँ पर कोई बिजनेस करने, व्यापार करने, कोई फैक्ट्री लगाने या कोई भी बाहरी व्यक्ति आता है तो हम एक प्रक्रिया ऐसी रखें, उसको एक वीज़ा टाइप दे दें कि एक साल के बिजनेस के लिए अगर ठीक है, मेरे गांव में अगर राजमिस्त्री अवेलेबल नहीं है, कहीं बाहर से मुझे बुलाना होता है, तो उसके पास लाइसेंस हो उत्तराखंड सरकार का कि ये ये व्यक्ति यहाँ पर काम करने के लिए वैलिड है इतने पीरियड के लिए। कुछ पीरियड बाद जब उसका लाइसेंस खत्म होता है तो वो रिन्यू कराए या फिर वो वापस चले जाए। ये एक प्रक्रिया होनी चाहिए जो अभी तक किसी भी सरकार ने नहीं की। देखिए, कहीं ना कहीं एक सामाजिक कार्यकर्ता के तौर पर मैं तो दोनों सरकारों को दोषी इसमें समझता हूँ। क्यों न किसी ने पहल की। हाँ, आज अगर धामी जी ये पहल कर रहे हैं कि सबका वेरिफिकेशन होगा तो उनकी पहल को मैं उनको साधुवाद भी देता हूँ और उनकी पहल को प्रणाम भी करता हूँ।
जी चलिए, हमारे साथ विशाल भी हैं। विशाल, क्या नजरिया है आपका, जितनी बातें आपके सामने आई है कि वास्तव में कोई तो शुरुआत करे, किसी को तो सामने आना होगा, और उस पर फिर इतना हाय हल्ला क्यों?
नहीं, देखिए, निश्चित रूप से जो निर्णय हुआ है कि भाई कोई भी भारी व्यक्ति अगर उत्तराखंड में प्रवेश करता है तो उसकी जांच होनी चाहिए, बाकायदा उसकी पृष्ठभूमि से हमें वाकिफ होना चाहिए कि वो आपराधिक छवि का तो नहीं है या उसी दृष्टिगत कोई उत्तराखंड में बड़ा अपराध की कोई योजना बना के तो नहीं आए। इस चीज का हम समर्थन करते हैं और भारतीय जनता पार्टी के इस निर्णय का, मुख्यमंत्री जी के निर्णय का हम समर्थन करते हैं कि सुरक्षा के दृष्टि से पहाड़ को सुरक्षित रखना हम सभी का कर्तव्य बनता है। लेकिन जिस भाषा का उपयोग माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा किया गया है तो उससे कहीं ना कहीं मेरा ये मानना है कि भाई यदि आप कह रहे हैं कि चार धाम यात्रा में गैर हिंदुओं का वेरिफिकेशन बहुत आवश्यक है, तो आप, मैं पूछना
हर्षुल, हर्षुल, वो वाला दरवाजा, वो वाला दरवाजा खोल दे, लाइट अब आ रही ना थोड़ी बेटर है।
जी विशाल जी बोलिए।
चाहूंगा,
मुझे लगता है कि विशाल जी से संपर्क, हाँ बोलिए विशाल जी बोलिए।
जी जी। नहीं नहीं लग रहा क्या?
मे, मेरी आवाज सुन पा रहे हैं आप?
हाँ बोलिए बोलिए।
आवाज सुन पा रहे हैं
जी जी जी
सर? मैं एक सवाल करना चाहता हूं जो भारतीय जनता पार्टी के हमारे प्रवक्ता हैं कि जो व्यवस्था आप चार धाम के संदर्भ में कर रहे हैं, क्या यही व्यवस्था आप हेमकुंड साहिब और पिरान कलियर के संबंध में भी करेंगे?
जी बिल्कुल। हम्म,
या एक देश के अंदर अगर हम इसी बात को राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में बात करें कि यदि उत्तराखंड के व्यक्ति को पंजाब जाना हुआ, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपराधिक छवि के लोगों को हम संरक्षण दें, लेकिन कहीं ना कहीं भावना और आस्था के नाम पर हम अ, अप, अपनी बयानबाजी को एक तार्किक तौर पे रख सकते हैं। और मेरा ये मानना है कि यदि कोई आस्था किसी व्यक्ति की किसी अन्य धर्म में भी जुड़ी है तो मैं नहीं समझता कि वो गलत है। हेमकुंड साहिब भी चमोली जिले में उपस्थित है, यदि वहां पर भी सिख समाज के लोग ऐसी मांग करने लगे कि भाई गैर सिख यहाँ पर कोई नहीं आएगा या इस तरीके का वेरिफिकेशन की, तो मैं समझता हूं कि आपसी समन्वय और एक मैं समझता हूं जो राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में एक समानता की बात है उसमें भी कहीं ना कहीं एक अंतर्विरोध स्थापित होगा। तो मेरा ये मानना है कि अभी केंद्र सरकार के द्वारा मैं समझता हूं कि आपराधिक शिनाख्त कानून लाया जाने की बात चल रही है, तो ये व्यवस्था फोटोमेट्रिक या बायोमेट्रिक तरीके से आप किसी भी व्यक्ति की पहचान कर सकते हैं, लेकिन इसका राजनीतिकरण करना, इसका हम पूर्णतः विरोध करते हैं। और साथ ही मैं कहना चाहूंगा कि पहाड़ पे प्लान कितना हो रहा है, पहाड़ पे इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, उसमें भी थोड़ी चर्चा कीजिए, क्योंकि जिस पहाड़ को, प्राकृतिक संसाधनों को लूटने की हम बात कर रहे हैं कि भाई बाहरी व्यक्ति कोई आपराधिक छवि का आ रहा है, वो हमारे राज्य के नागरिकों को नुकसान पहुंचा सकता है।
बिल्कुल। हम्म
लेकिन आप अगर दूसरे परिप्रेक्ष्य में बात करें कि पिछले पांच सालों में उत्तराखंड के गांव कितने खाली हो गए हैं, वहां अस्पताल स्कूल भी बचे हैं या नहीं है, जिन लोगों की हम वहां सुरक्षा की बात कर रहे हैं उनकी संख्या घटी है या आज वो संख्या पहले के, के मुकाबले उसकी तुलना में है, तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण चीज है कि जिस जिन जिन लोगों की सुरक्षा की हम बात कर रहे हैं, क्या वो अपने मूलभूत संसाधनों में भी सुरक्षित महसूस कर रहे हैं? तो कहीं ना कहीं दूसरे परिप्रेक्ष्य में भी मैं पूछना चाहूंगा भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता से कि अन्य धर्मों के अगर कोई तीर्थ स्थल हमारे पहाड़ पर स्थित है या उत्तराखंड में स्थित है, क्या ये योजना उस पर भी लागू की जाएगी या सिर्फ?
बिल्कुल, ये विशाल बहुत बहुत अच्छे सवाल हैं आपके और इसका जवाब भी लेंगे।
जी मैं जवाब दे दूं?
यहाँ वक्त एक छोटे से ब्रेक का, जल्द लौटेंगे आपके बीच। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आज हम इस विशेष चर्चा में बात कर रहे हैं उत्तराखंड को लेकर। जी हाँ, संवेदनशील उत्तराखंड, और उसी पर हमारे साथ सभी खास मेहमान जुड़े हुए हैं। अगर जितेंद्र जी हम बात करें एक उत्तराखंड के अंदर जो ये प्रेम का धागा है इसमें गांठ ना पड़े, तो इसके लिए सरकार को और विपक्ष को क्या प्रयास करने चाहिए और उत्तराखंड की शांति भी ऐसी ही बनी रहे?
जी, सबसे बड़ी बात तो यह है जो अभी मैं सुन रहा था कि ये दरअसल इसको धार्मिक आधार पर इसको बांटा जा रहा है कि जो है हिंदुओं के चारधाम यात्रा पर अगर हो रहा है तो मुस्लिम के वहाँ जाने वाले उनका क्यों नहीं वेरिफिकेशन हो रहा है। ये इस तरह का दरअसल ये धर्म से जुड़ा मुद्दा है ही नहीं, ये मुद्दा है यहाँ की जो सांस्कृतिक पहचान है, इस राज्य का जो जनसांख्यिकीय परिवर्तन जो यहाँ हो रहा है उसको लेकर है।
जी।
और उसके लिए सिर्फ कोई और ये केवल अपराधियों के शरणस्थली बनने तक भी सीमित नहीं है। ये दरअसल राज्य बनने के बाद और पिछले खासकर एक दशक के दौरान जो भाजपा और कांग्रेस दोनों की कृपा से जो ये यहाँ अवैध कब्जों की जो बाढ़ आई है, नदियाँ नाले खाले सब खत्म हो गए हैं, जो बाहर से कहाँ कहाँ से कौन आ रहा है, किसको बसाया जा रहा है, वो ये दोषी इसलिए दोनों पार्टियां कि ये दरअसल एक समूह में थोड़ा सा आदमी जो है कब्जा करता है नदी में, धीरे धीरे करके वो बढ़ता है, फिर वो एक बस्ती का रूप लेता है। उसके बाद इन्हीं के कोई विधायक, इन्हीं के कोई मंत्री, इन्हीं के कोई वहाँ के लोकल जनप्रतिनिधि वो वहाँ बिजली पहुँचाएंगे, फिर पानी पहुँचाएंगे, धीरे धीरे करके वो रेगुलराइज हो जाती है। तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, जो डेमोग्राफी है यहाँ की, पूरा जो जनसंख्या की जो सामाजिक ताना बाना है वो पूरा परिवर्तन हो रहा है। आप देख लीजिए देहरादून का, मैं बाकी जगह छोड़ अगर देहरादून का उदाहरण लेता हूँ तो देहरादून शहर के चारों तरफ जो नदी नाले पूरे खाली थे आज से राज्य बनने से पहले तक, हैं,
गुब्बारा बन गया है देहरादून, जितेंद्र जी, गुब्बारा बन गया है पूरा का पूरा देहरादून, चारों तरफ से आप देखें।
वो अब जो है बिल्कुल, हाँ चारों तरफ से, बिल्कुल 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 चारों तरफ से। और और जो ऋषिकेश है, ऋषिकेश में जो है, ऋषिकेश और हरिद्वार में गंगा किनारे बांग्लादेशियों के आने की और उनके जो है स्थानीय लोगों की शकल में यहाँ काम सक्रिय होने की, मतलब वो नदियों के किनारे वहाँ कोई कुप्पी बेच रहा है, कोई वो बेच रहा है, ये आज से नहीं, ये नब्बे के दशक से ये बात आती रही है, लेकिन कभी कोई चे, चेक होता नहीं था। अब राज्य बनने के बाद भी कोई चेक नहीं हुआ, लेकिन इस समय जो है जिस तरह के हालात बन रहे हैं चारों तरफ से और प्लान जिस तेज़ी से हुआ है, जैसे अभी इन्होंने सुरेंद्र जी ने कहा यहाँ कभी ताले नहीं लगते थे, अब ताले छोड़ के जो है अब अब महिलाएं, जो महिलाएं पहाड़ों के सड़कों पर कहीं रात के अंधेरे में भी, शाम के में, धुंधल के में भी निकल जाती थी, कोई खतरा नहीं होता था, वहाँ आज वो अपने घरों में सुरक्षित नहीं है। तो ये स्थिति हाल के एक डेढ़ दशक में बदली है और इसलिए जो है ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी है। वेरिफिकेशन ही नहीं, सख्ती भी ज़रूरी है। अब भू कानून वाली एक मांग यहाँ बड़ी तेज़ी के साथ चल रही है, वो भू कानून के अपने फ़ायदा नुकसान हो सकते हैं, वो सारी चीज़ें हैं, लेकिन उसके मांग के पीछे भी एक बड़ा कारण यही है कि हमारी जो अपनी पहचान है, जो यहाँ इस राज्य की पहचान है, वो मूल पहचान कहीं खोए ना। तो ये सारी चीज़ें आपस में जुड़ी हुई हैं और ये वेरिफिकेशन उसका एक हिस्सा है जो सरकार कर रही है, अच्छा काम कर रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
चलिए बिल्कुल, मथुरा दत्त जोशी जी, बहुत सारी चीजें आपने सभी की सुनी, आप बड़े वरिष्ठ और बड़े तथ्यों पे बात करते हैं, इसलिए सब लोग आपको पसंद भी करते हैं, पक्ष और विपक्ष में आपका बड़ा नाम भी है। मैं एक चीज कह रहा हूं कि क्या विपक्ष का यह फर्ज नहीं है कि उत्तराखंड के, क्योंकि यहाँ बात इसलिए हम कर रहे हैं धर्म विशेष की, इस बात को लेकर आ रहे हैं कि यह भी बड़ा महत्वपूर्ण आजकल एक मुद्दा है और इसे मुद्दा बनाया जाता है, मुद्दा तो नहीं था लेकिन मुद्दा बनाया जा रहा है। तो विपक्ष का यह भी तो एक फर्ज बनता है कि वो उत्तराखंड के मुस्लिमों को ये समझाए कि आपका हित सुरक्षित है और आपके हित पर अगर कोई डाका डाल रहा है तो उस पर कार्रवाई हो रही है तो वो सही है, और हम आपके हित पर कोई भी अगर आघात करेगा तो हम साथ खड़े हैं। कहीं ना कहीं उनको विश्वास में लेने का काम भी है, या केवल वोट की राजनीति के लिए हम सारी चीजें जिस तरीके से चलनी है चलने दे, केवल वोट चाहिए, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है कि क्या विपक्ष ऐसा नहीं कर सकता, क्या तब उसे वोट नहीं मिलेगी? यहां इस तरीके की बातें भी होती हैं जी, और बाकी तो सारी चीजें आपने सुनी ही हैं।
नहीं नहीं, देखिए ऐसा कुछ नहीं है और हम तो सब लोगों से बात करते हैं। जहाँ तक सवाल एक वर्ग विशेष का है, मुस्लिमों का है, देखिए मैं यहीं पर उदाहरण दे दूं कि सादाब शमसी बैठे हैं, इनके पिताजी को 50 साल से तो मैं ही देख रहा हूँ, साठ बासठ साल की मेरी उम्र हो गई है और इनके परिवार के लोगों से हम लोगों का मिलना जुलना तब से लगातार है।
जी।
तो ऐसा नहीं है, हम हर मुसलमान को ये नहीं कह सकते कि वो रोहिंग्या है या वो दूसरे प्रति का है।
नहीं नहीं, वही बात हो रही है। ये ये तो बिल्कुल यही बात है कि हम हम मैं यही कह रहा हूं कि आपको उत्तराखंड के मुसलमानों को यह समझाना है कि आपके साथ अन्याय नहीं होगा।
मैंने एक सीधी सादी बात कही। मैं यहाँ पर एक दूसरी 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 मैं दूसरी बात दूसरी दू, दूसरी बात मैं मैं आपको दो तीन घटनाएं और उदाहरण दे के कह रहा हूँ। लोहाघाट में एक गांव है खूना बोरा, लोहाघाट में चंपावत जनपद में एक गांव है खूना बोरा। अब आप बताइए उस गांव में अना कब मस्जिद बनी होगी, पत्थर लगी हुई मस्जिद बनी हुई है, तब से वहाँ मुसलमान रह रहा है। मतलब सौ साल से दो सौ साल हो गए, तीन सौ साल हो गए, ये कंफर्म मैं भी नहीं हूँ, लेकिन एक प, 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 जैसी हमारे घरों, हमारी बनावट है हमारे घरों की, ऐसी मस्जिद उन्होंने वहाँ बना रखी है। पिथौरागढ़ में चंडाक गांव है, चंडाक गांव में वहाँ पर कई वर्षों से मुस्लिम भाई रह रहे हैं। वो हमारी भाषा बोलते हैं, हमारी बोली बोलते हैं, हमारा त्यौहार तीज त्यौहार बनाते हैं, हमारे जैसा खान पान उनका भी है, रह रहे हैं। अन्य जनपदों में भी हैं जो लोग रह रहे हैं हमारे। लेकिन सवाल ये है कि अगर इस दौरान विगत पाँच वर्षों में, विगत दस वर्षों में जो कह रहे हैं कि जो चर्चाएं चल रही हैं कि डेमोग्राफी चेंज हो रही है, तो सरकारों का दायित्व भी तो बनता है उसको चेक करें। क्यों सरकारें चेक नहीं कर रही हैं? मैं मेरी मेरी आपत्ति इसमें है। मैंने इसलिए कहा कि उसमें शायद सादाब भाई बुरा मान गए। मैंने कहा कि हो सकता है हमसे गलती हुई हो, हमारे समय में कुछ लोग आगे बैठ गए हों, मान लेते हैं चलिए। तो जगत 2017 में सरकार आई, बड़ी धर्म बड़ी वैसी बातें सरकार करती है, तो चेक क्यों नहीं किया सरकार ने? पाँच साल तो इस सरकार को भी हो गया। आज ही कौन से रोहिंग्या इनको दिखे, आज ही कौन सा मुसलमान से इनको खतरा हो गया? तो ये चीज़ें थोड़ा सा चेक करने की है। इसमें कोई राजनीति धर्म के आधार पर राजनीति न हो। आप बताइए, इनके तो सांसद महोदय ने, सादाब भाई को पता होगा, अजय भट्ट जी आज जो मंत्री हैं पार्लियामेंट में, उन्होंने कहा कि बंगालियों को आप अनुसूचित जाति का दर्जा दीजिए। जो हमारे यहाँ तराई में तराई में जो बांग्लादेशी आए हैं, चाहे वो मुसलमान हैं चाहे हिंदू हैं, जिस भी वर्ग के लोग हैं, इन्होंने कहा वो तो अनुसूचित जाति के वर्ग के लोग हैं, उनको आप अनुसूचित जाति बनाइए, इनके लोगों ने कहा।
लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ, इसमें किसी पार्टी को दोष देने की आवश्यकता नहीं, किसी सरकार को दोष देने की आवश्यकता नहीं, लेकिन जो नैतिक जिम्मेदारी है, जो वर्तमान में सरकार है, सवाल उस पर खड़े होंगे, आरोप भी लगेंगे तो उसी सरकार पर लगेंगे। इनको उसको चाहिए कि वो चेक करें, अगर कोई अवैध लोग यहाँ पर रह रहे हैं, अवैध लोग यहाँ पर आए हैं, निश्चित रूप से उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए और कांग्रेस पार्टी उसमें कहीं किसी के पक्ष में नहीं बोलेगी और सरकार का साथ देगी, सरकार को कहेगी कि ऐसे अवैध घुसपैठियों को आप उत्तराखंड से निकाल बाहर करिए, उत्तराखंड में मत बैठने दीजिए। अगर देखिए ना, प्रशासन की जिम्मेदारी है, जितनी बस्तियां अगर डेवलप हो रही हैं क्यों नहीं उसको ध्वस्त कर देते हैं? कर दें ध्वस्त, कौन मना कर रहा है? लेकिन सरकार पे भी तो अपनी एक नैतिक इच्छा शक्ति सरकार की भी होनी चाहिए। अगर सरकार की इच्छा शक्ति होगी तो काम होगा, इच्छा शक्ति नहीं होगी तो बिल्कुल काम नहीं होगा। इस तरीके से भाषणबाजी देने से, बयानबाजी करने से काम नहीं चलेगा। मैं इसलिए कह रहा हूँ ना, मैं मेरा मेरा जो राजनीतिक अनुभव है, मुख्यमंत्री को तो इस तरीके की बयानबाजी देने की या करने की आवश्यकता नहीं है। मुख्यमंत्री जी तो बुलाएं चीफ सेक्रेटरी को, कहें भाई इस जनपद की ये स्थिति हो रही है, आप चेक करिए और इनको वेरिफिकेशन करिए, इन लोगों का जो लोग हैं गलत लोग हैं तो उनको बाहर करिए, अवैध रूप से रह रहे हैं, उत्तराखंड के नागरिक नहीं है, देश के नागरिक नहीं है, अगर इन पर आधार नहीं है, राशन कार्ड नहीं है, वोटर आईडी नहीं है, तो इनको तत्काल इनको यहाँ से रिमूव करिए, इनको बाहर करिए, निकालिए, बाहर करिए। ये कहना चाहिए शासन तंत्र को, तब शासन तंत्र चलता है। और ये बयानबाजी करेंगे, भाषणबाजी करेंगे तो मैं समझता हूँ इसमें कुछ नहीं हो सकता। केवल राजनीतिक दृष्टिकोण से अगर ऐसा काम कर रहे हैं तो मैं समझता हूँ कि ये कुछ नहीं कर पाएंगे।
बिल्कुल शादाब भाई, आपने सुने, सबसे पहले तो मैं चाहूंगा शादाब भाई, जो विशाल चौधरी ने कुछ बातें रखी हैं वो बड़ी महत्वपूर्ण है। एक तो उनका जवाब, और एक सवाल सबसे महत्वपूर्ण ये आपसे कि आप लोग ऐसा क्यों करते हैं कि आप धर्म विशेष की राजनीति उस तरीके की कर देते हैं कि उसमें सभी मुसलमानों को लपेट लेते हैं। यह भी एक सवाल है, विपक्ष का भी ये बड़ा सवाल है कि अगर बात होगी रोहिंग्या की, बात होगी बांग्लादेशी की, बात होगी किसी और मुस्लिम की, बात होगी आपराधिक मुस्लिम वाले व्यक्ति की, लेकिन आपके यहाँ से फिर बयान, फिर चीजें ऐसी आएंगी कि जैसे सारे मुस्लिम दोषी हैं, तो कहीं ना कहीं जो मुस्लिमों का विश्वास है वो टूटता है। और फिर वो आप लोग कहते हैं कि फिर हमें वोट नहीं देंगे, वो वो तो कांग्रेस राजनीति करने आ रही है। भाई कोई तो उनकी बात करेगा ही। फिर अगर सभी लोगों को आप विश्वास में लेके चले, उन लोगों को आप मुस्लिम समाज को भी ये एक मैं कहूंगा विश्वास दिलाएं कि भारतीय जनता पार्टी आपकी विरोधी नहीं है, भारतीय जनता पार्टी उन बाहर से आए लोगों के विरोधी है जो आप ही के हक पर डाका डाल रहे हैं। इस बात को समझाने में आप नाकाम होते हैं और तब कहते हैं विपक्ष राजनीति कर रहा है। तो ये जिम्मेदारी किसकी है?
देखिए संजय जी, पहले तो आपको दो बातों को समझना पड़ेगा। एक सबसे पहले ये कि जो भोला सा चेहरा लेके बैठते हैं, मासूम सा चेहरा विपक्ष के नेता, इन भोले चेहरों पे मत जाइए। ये षड्यंत्रकारी सोच के साथ भोले चेहरे होते हैं। जैसे मुख्यमंत्री ने केवल इतना कहा कि वेरिफिकेशन होना चाहिए, इस पे तो सबको खुल के स्वागत करना चाहिए था कि हम सब स्वागत करते हैं, कोई गलत शरारती तत्व ना आए जिससे यहाँ क्या माहौल खराब हो, सबको स्वागत करना चाहिए। क्या स्वागत किया? हाँ, अभी आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता स्वागत कर रहे थे, हम स्वागत करते हैं। सवाल में षड्यंत्र आ गया एकदम। अब देखिए कैसा षड्यंत्र आया। इन्होंने पूछा हेमकुंड साहेब और पीरान कलियर में भी क्या वो होगा? आप बहस करना चाहते हैं इस विषय पे? मेरे मुख्यमंत्री ने कहीं नहीं कहा गैर हिंदुओं का प्रवेश वर्जित है। ये हमारे संत समाज के लोगों ने कहा, उनकी धर्म गुरुओं की मांग थी कि जिनको नहीं आना है उनको मंदिरों के परिसर में प्रवेश नहीं करना चाहिए। अब कोई ड्राइवर बन के आ रहा है तो उसे थोड़ी रोक रहे हैं कि तुम ड्राइवर हो, मुस्लिम हो, तुम काम से आ रहे हो, तुम्हारा वेरिफिकेशन ठीक है, फिर भी आपको रोक रहे हैं।
पंथ निरपेक्ष काम नहीं है।
सर सुन लीजिए आराम से, सुनिए सुनिए। मैंने कहा ये जो सोच है, ये जो सोच है डिवाइड एंड रूल की, ये जो सोच है कि बसाएंगे हम और बाकी निकाला क्यों नहीं है आपने, आप निकाल क्यों नहीं रहे हैं, आप इन पे बुलडोजर चला दीजिए, आप ये कर लीजिए। अरे चलाएंगे बुलडोजर भी अगर अवैध होंगे तो, कोई नहीं छोड़ा जाएगा, किसी को नहीं छोड़ेंगे। और बिल्कुल ईमानदारी के साथ उत्तराखंड एक बहुत खूबसूरत प्रदेश है, इसकी आप लोगों को राजनीतिक महत्वाकांक्षा के तहत आपके कुछ नेताओं ने गलती कर दी, लेकिन हम गलती नहीं दोहराएंगे। हम बहुत ईमानदारी के साथ जो गलत तरीके से गलत प्रवृत्ति के लोग यहाँ रह के यहाँ के माहौल को खराब करने की कोशिश करेंगे, उन्हें ठीक करने का काम करेंगे। अभी आपने कहा कि आप काम कीजिए, हम कुछ नहीं करेंगे। अभी हमने भगवानपुर में देखा कि कैसे कांग्रेस का डेलीगेशन राज्यपाल महोदय के पास पहुंच गया। अरे गलत करोगे, सरकार कोई एक्शन लेगी तो फिर क्यों परेशान होते हो, फिर साथ क्यों नहीं देते? कोई भी हो, किसी धर्म का भी हो, मासूम बन के एक समुदाय विशेष का वोट लेने के लिए आप चुपचाप से राजनीति करें और कहें नहीं ये अन्याय हो रहा है, ये गलत हो रहा है, ये उनका उत्पीड़न हो रहा है। गलत अपराधी अपराधी होता है, वो किसी धर्म का नहीं होता, किसी संप्रदाय का नहीं होता। हमें बहुत ईमानदारी के साथ उत्तराखंड की बात करनी है, बहुत ईमानदारी के साथ, इसमें कोई शक नहीं है। आदरणीय मथुरादत्त जोशी जी से हमारे पुराने संबंध हैं, मेरी पांचवी पीढ़ी मुझे हो गई, मैं गॉड ब्राह्मण से कन्वर्टेड हूं, इससे क्या होता है? अगर कोई भी मुसलमान यहां रह रहा है, ढंग से रह रहा है, तो किसी के लिए कोई दिक्कत नहीं है। कोई सिख यहां रह रहा है, कोई किसी आ, कास्ट का रह रहा है, किसी के लिए कोई दिक्कत नहीं, किसी पादरी के लिए, किसी क्रिश्चियन के लिए कोई दिक्कत नहीं है। मेरी पार्टी तो सबका साथ, सबका विकास, सबके विश्वास के नारे के साथ आगे बढ़ रही है। हम सबको साथ लेके चलना चाहते हैं, लेकिन क्या अपराधियों को भी साथ ले लें? क्या जो कांग्रेस या अन्य दलों ने किया अपने व्यक्तिगत हितों के लिए आ, किसी के साथ भी समझौता करने के लिए तैयार हो जाते हैं, क्या हम भी वही कर लें? बिल्कुल नहीं करेंगे। हमारी राजनीति, हमारी राजनीति राष्ट्रवादी राजनीति है और हम राजनीति से ऊपर उठ के तन समर्पित, मन समर्पित और ये जीवन पर समर्पित की राजनीति करते हैं।
नहीं शादाब भाई, ये राष्ट्रवादी राजनीति पर एक सवाल आपसे ले रहा हूं। शादाब भाई, ये ये राष्ट्रवादी शब्द ना, ये बहुत महत्वपूर्ण है।
जी
इसी पे एक सवाल ये है, क्या आपको लगता है कि उत्तराखंड का जो मुस्लिम है वो राष्ट्रवादी नहीं है, वो किसी काम का आपके विरोध करेगा?
जी
क्यों ऐसी स्थितियां बनती है कि आप उन्हें लेके साथ नहीं चल सकते?
बिल्कुल है। मैंने मैंने कब कहा एक मुसलमान को एपीजे अब्दुल कलाम, सुनिए ना सर, संजय जी,
अगर कोई कार्य करना है, कोई ड्राइव चलानी है, तो आप उन्हें लेके साथ लेके साथ नहीं चल सकते, ऐसा कहां लिखा है? वो भी तो आपके साथ है, क्या वो गलत चीज का विरोध करेगा?
नहीं तो भारतीय जनता पार्टी है मेरी सरकार,
तो ये विश्वास दिलाने का काम सरकार का भी है ना उन्हें।
मैं कह रहा हूं
जी
संजय जी, मेरी पार्टी एपीजे अब्दुल कलाम को राष्ट्रपति बनाने वाली पार्टी यही है, भारतीय जनता पार्टी, यही सरकारें थी। आज शादाब शम्स एक मुसलमान होकर भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता के रूप में आपके सामने बैठा है, ये यही पार्टी है। अगर मेरी पार्टी में कम्युनलिज्म होता तो आज शादाब शम्स यहां ना होता, एपीजे अब्दुल कलाम साहब देश के राष्ट्रपति ना होते, केरला के गवर्नर मुसलमान ना होते। ये इसलिए क्योंकि पार्टी ईमानदारी से सबको साथ लेके चल रही है। जो लोग अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षा के तहत सही को सही नहीं समझते, गलत को गलत नहीं बोलने की हिम्मत नहीं करते, उन लोगों के साथ दिक्कत है। और मैं ये कह रहा हूं, सब लोगों को अपनी गलतियों के एहसास से सीखना चाहिए। हम कोई बहस में नहीं पड़ रहे हैं, कहीं किसी धर्म विशेष को टारगेट नहीं किया जा रहा है, किसी भी मामले में किसी भी यात्रा को हम तो चाहते हैं हमारी यात्रा भव्य हो, दिव्य हो, सुरक्षित हो, उसके अंदर कोई बाल बीका भी उस यात्रा में किसी व्यक्ति का ना हो सके। हम अच्छे से अच्छी सुविधाएं दें, वो हमारी पहाड़ की आजीविका का केंद्र है, हमारी आस्था के साथ साथ। इसलिए मैं ये जरूर कहूंगा, इस बार युवा मुख्यमंत्री के हाथ में बागडोर है और युवा मुख्यमंत्री ने बहुत सख्त निर्देश दिए हैं। जरा भी अपराधी व्यक्ति, जरा सा भी गड़बड़ व्यक्ति अगर कोई यहां दिखेगा तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। जो असामाजिक तत्व यहां गंदगी फैलाने आएंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। और सख्त का मतलब इतनी सख्त होगी कि लोगों की रूह कांप जाएगी अगर गलत लोग यहां नजर आए तो।
नहीं तो शादाब भाई, ड्राइव चलेगी जो ये जिस तरीके के अवैध कब्जे होते जा रहे हैं इन्हें लेकर,
बिल्कुल ईमानदारी से हम सबको साथ लेके चलना चाहते हैं। हमने नारा दिया है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास।
शादाब भाई जो अवैध कब्जे होते जा रहे हैं, बाहरी तत्व यहां घुसते जा रहे हैं, उन्हें लेकर कार्रवाई ये लगातार चलेगी?
सारी ड्राइव चलेंगी, वेरीफिक मैं जी
क्योंकि विपक्ष कह रहा है कि ये केवल केवल और केवल यात्रा को लेकर राजनीति हो रही है।
बिल्कुल नहीं, नहीं, ये यात्रा को लेके बिल्कुल कहीं राजनीति नहीं है ना हमने कभी इन मामलों में राजनीति की है। राजनीति करना विपक्ष का काम है, जो संरक्षक बन के आ जाते हैं एकदम। अभी हमने तो केवल ये कहा कि जो असामाजिक तत्व है, जो शरारती तत्व है, उनका उनको सबको चिन्हित किया जाएगा और उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। संरक्षक आ गए तुरंत, ना ऐसा कैसे, वो फिर उनका क्या होगा, गैर सिखों का क्या होगा, गैर मुस्लिमों का क्या होगा, गैर हिंदुओं का, ये बहस का विषय नहीं है।
संजय भाई,
बहस का विषय उत्तराखंड की सुरक्षा, उत्तराखंड का माहौल, इसे इसके कीमत पर किसी से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाएगा।
संजय भाई, संजय भाई,
जी जी मथुरा जी
और युवा मुख्यमंत्री बहुत ईमानदारी के साथ आगे बढ़ रहे हैं और मैं पूरी उम्मीद करता हूं। जी
जी बोलिए मथुरा जी, कुछ कह रहे हैं।
मैं एंकर महोदय से बोलना चाहूंगा।
जी बोलिए जी।
संजय भाई, संजय भाई या शादाब भाई हमारे भाषण बहुत अच्छा देते हैं, बोलता बहुत बहुत अच्छा बोलते हैं।
नहीं, बड़े तेज तरार प्रवक्ता हैं बीजेपी के।
इन्होंने भगवानपुर का ज़िक्र किया।
आदरणीय गुरुजी आप ही के सिखाए हुए हैं।
जी जोशी जी।
नहीं, निश्चित रूप से तेज, निश्चित रूप से तेज तर्रार है। हमारा आशीर्वाद है इनके साथ, हमारी शुभकामनाएं इनके साथ। ठीक है, आपने बयान दिया, आज चार दिन हो जाते हैं शायद मुख्यमंत्री का बयान आए हुए।
बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
जी।
क्या कोई पूरे पूरी चारधाम यात्रा रूट लगा लीजिए, या नारसन से लेकर आगे का बॉर्डर लगा लीजिए, या भगवानपुर की घटना पर ही बता दीजिए। हमने तो ये कहा कि जिस तरीके से शादाब भाई ने कहा कि चार पीढ़ी मेरी हो गई है, मैंने कहा ना तीन पीढ़ी से तो मैं देख रहा हूँ इनको, मेरी उम्र के हिसाब से बासठ साल की मेरी उम्र होगी। मैंने जब से होश संभाला, दस बारह साल की उम्र से मैं इनके पिताजी से मेरा व्यक्तिगत संबंध रहा है, हमारा इनके परिवार में आना जाना रहा, हम देख रहे हैं इनको। जब आप भगवानपुर में ऐसे ही लोगों को तंग कर रही थी आपकी सरकार, इसलिए हमने कहा कि भाई आप असामाजिक तत्वों को पकड़िए, जो व्यक्ति यहाँ पीढ़ी दर पीढ़ी रह रहा है उसको तंग मत करिए।
शरारती तत्व के नाम पे राजनीति नहीं होनी चाहिए, मान लीजिए गलत हुआ।
हमने इसलिए गवर्नर के यहाँ गुहार लगाई।
नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल बहुत
इस
नहीं नहीं, वो वो पीढ़ी
सारी चीजें। विशाल बोलिए,
सुन लीजिए जरा, सुन
दर पीढ़ी का विषय नहीं था
विशाल आप भी अपनी बात
लीजिए जरा,
आदरणीय जोशी जी, आप
रखिए। जी
सुन लीजिएगा, पूरी बात सुन लीजिए।
आप डाइवर्ट कर रहे हैं विषय को, बिल्कुल नहीं,
तो नहीं नहीं
विशाल रखिए अपनी बात, समय कम है।
आप आप
मैंने बिल्कुल
जी
गलत विषय पे लेके जा रहे
जी,
था, बिल,
हैं।
मुझे सुन
उन्होंने
नहीं नहीं मैं डाइवर्ट
पा रहे हैं आप?
यात्रा के ऊपर पथराव किया,
नहीं कर रहा हूँ, मैं डाइव मैं डाइवर्ट
मुझे मुझे
उन्होंने हनुमान
मैं कतई
सुन पा रहे हैं आप?
जयंती पे पथराव किया, वो विषय था, वो उनके पैतृक
डाइवर्ट नहीं कर रहा हूँ। आप डाइवर्ट कर रहे थे।
नहीं चलिए
आप अब यात्रा
होने का विषय नहीं था।
बोलिए विशाल बोलिए।
की बात पर आता हूँ,
अगर शरारती तत्व ऐसा
जी
अब अब अब
जी
काम करेंगे तो उनके
यात्रा की
दादा भाई सुन
खिलाफ सख्त
नहीं नहीं
लीजिए, आपका समय
कार्रवाई करेंगे, बिल्कुल नहीं।
आप
शादाब शादाब
पूरा हो चुका है और
आप बताइए
इसमें आप उन्हें
जी
ना, जिन पर पथराव हुआ,
यहाँ का
जरा विशाल की भी
जिन पर
मूल
सुन लीजिए।
पथराव,
निवासी
जी बोलिए
जिन
होने की हैसियत से
विशाल जी।
जिन लोगों ने पथराव किया उनमें कितने आपने बंद किए?
सर्टिफिकेट नहीं दे सकते।
देखिए, सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी जो बार-बार हिंदुओं की आस्था के नाम पर
नहीं नहीं, जिन पर पथराव हुआ उन पर कितने लोग अरेस्ट हुए और वो कहाँ के थे? क्या सरकार ने उसका खुलासा किया? सरकार खुलासा क्यों नहीं करती है? अगर आज इतने दिन से मुख्यमंत्री कह रहे हैं, आप खुलासा करिए ना, ये बांग्लादेशी है, ये पाकिस्तानी घुस
विशाल बोलिए जरा,
सर, जी जी
गया है, ये फला
मथुरा
सर,
जगह का मलेशिया से आ
जी जरा विशाल से ले लेते हैं जरा, विशाल
नहीं, जो
गया है, आप बताइए
जल्दी से एक मिनट में अपनी बात
बांग्लादेशी होगा उसी को
ना इन चीजों
रखिए।
बांग्लादेशी
जी
जी
को, तब बात करेंगे क्लियर
बताएंगे।
मैं ये ये पूछना चाहता हूं शादाब भाई, भारतीय जनता पार्टी का एक एजेंडा होता है कि भाई जब जब कोई विकास की बात करना चाहेगा या किसी राज्य की प्रजा आपसे हिसाब मांगने की बात करेगी तो आप उसका ध्यान डाइवर्ट कर देंगे मुद्दों से।
आप आप पहले ही संरक्षक के रूप में आगे आ जाते हैं, कहां से कुछ कहने देते नहीं, पहले विवाद शुरू हो जाता है। आदरणीय जोशी जी, अरे एजेंडा
मैं पूछना चाहता हूं कि हिंदू धर्म के संरक्षण की अगर हम बात करते हैं
नहीं चलिए बिल्कुल सुरेंद्र,
आप समझ में नहीं आ रहा, कितना समर्थन करोगे, कितना नीचे गिरोगे राजनीति करने करने के लिए।
तो आम आदमी पार्टी ने कहा था कि हम अगर सरकार बनाते हैं तो हम उत्तराखंड को आध्यात्मिक राजधानी बनाएंगे। दूसरी बात, देव स्थानम बोर्ड, दो देखिए
नहीं बिल्कुल आप बननी भी चाहिए, उत्तराखंड आध्यात्मिक
हाँ,
मैं
है ये पूरा।
आपने नहीं बनाई
मैं बता रहा हूं सर,
सुरेंद्र जी
आध्यात्मिक राजधानी को, किसकी
हमने हमने कहा
अंतिम एक मिनट में अपनी बात रख दीजिए
आध्यात्मिक राजधानी बनाएंगे
सर, हमने ये
कि
उत्तराखंड को?
कहा कि हम देव स्थानम
सुरेंद्र जी
किसकी राजधानी बनाएंगे?
बोर्ड का, का विरोध
वास्तव में
रोहिंग्याओं
किसने किया?
अगर हम बात
किसकी बनाओगे?
बीजेपी ने किया
शाहीन बाग वालों की?
करें तो सरकारों को जो
गोस्वामी जी,
अरे किसकी
सरकार ने एक पहल
गोस्वामी जी,
आध्यात्मिक राजधानी बनाना चाहती है आम आदमी पार्टी?
की है इसका स्वागत होना चाहिए और कहीं ना कहीं जो विशेष समुदाय
हम तो सदियों से आध्यात्मिक राजधानी है उत्तराखंड।
गोस्वामी जी, गोस्वामी जी, मेरा मेरा
है, धर्म है। जी
सर।
मानना यह है जरूर जो पुष्कर सिंह धामी जी का जो निर्णय है उसका बिल्कुल स्वागत किया जाना चाहिए, तभी इस पर रोक लगेगी। लेकिन लेकिन सरकार को ये भी तो सोचना चाहिए कि वो राज्य में प्रवेश कैसे कर रहे हैं।
बिल्कुल।
देखिए, राज्य में प्रवेश उनका इस किसी कारणवश हो रहा है। अगर किसी को कारपेंटर की जरूरत है तो उस कारपेंटर या उसके हेल्पर के रूप में एक कोई तथाकथित व्यक्ति उत्तराखंड में प्रवेश करता है, तो क्या सरकार वहां पे स्किल डेवलपमेंट के लिए क्या काम कर रही है? सरकार अगर पलायन रोके, सरकार अगर भू कानून को लागू करे, सरकार अगर गैरसैंण को स्थायी राजधानी बनाए, तो इन सभी इन तीनों चीजों के आलोक में ही वहाँ रोहिंग मतलब जो तथाकथित आप जिनको रोहिंग्या कह रहे हैं या जो बाहरी लोग कह रहे हैं, उनका प्रवेश भी बंद होगा और उत्तराखंड का सर्वांगीण विकास भी होगा। देखिए, राजनीतिक पार्टियां, तीनों राजनीतिक पार्टियां, अभी आम आदमी भी उसमें प्रवेश कर चुकी है, किसी को उत्तराखंड की चिंता नहीं है। अगर चिंता होती तो ये कब का, ये जो आज जिस जो जांच हो रही है बाहरी लोगों की, ये कब की हो चुकी
तो चिंता क्यों नहीं है हमको? मेरी बात सुनेंगे आप? आज
हमने प्रदेश दिया, हमें
होती।
पलायन आयोग की
चिंता
आज अगर आप बात करें,
रिपोर्ट की अगर आप
नहीं है तो किसे होगी
अगर
बात करें,
चिंता?
अगर अतिक्रमण पे अगर
हमने प्रदेश दिया,
32
अतिक्रमण पे हल्द्वानी में
हम लड़ रहे हैं लोगों के
लाख लोगों ने
बुलडोजर चलता है
लिए, हमें
चलिए
तो
चिंता
पहाड़ छोड़
कांग्रेस
नहीं है तो
दिया है,
उसके
किसे है
चलिए बिल्कुल।
साथ खड़ी
और
चिंता?
होती है।
आम आदमी पार्टी को,
वर्तमान में शादाब जी,
1700 गांव भूतवा हो
जो आध्यात्मिक
विशाल जी,
चुके हैं
राजधानी बनाना चाहती है उत्तराखंड को, रोहिंग्याओं की, जो आध्यात्मिक राजधानी बनाना
मथुरा दत्त जी और जितेंद्र जी, कहीं ना कहीं ये सभी की जिम्मेदारी बनती है कि उत्तराखंड के लिए,
है।
चाहती है शाहीन बाग वालों की,
और करीब
उत्तराखंड के हित के लिए जो सही है उसमें
उन्हें चिंता है, हमें चिंता नहीं है।
1000 गांव में ये 100 लोगों से कम लोग रह चुके हैं।
सभी सहयोग दें। आप सभी लोगों ने अपना समय हमें दिया, इसके लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
आप हमारे।
किसी भी सरकार की यह जिम्मेदारी है कि वे राज्य की सुरक्षा का पूरा ख्याल रखे। उत्तराखंड को लेकर बार-बार यह शंका जताई जा रही है कि इस राज्य में तेजी से कई ऐसे लोगों ने घुसपैठ की है जिनकी पहचान नहीं है। इस राज्य के लिए आने वाले समय में ऐसे लोग खतरनाक साबित हो सकते हैं। हर व्यक्ति पर शक करना सही नहीं है, लेकिन कुछ लोग माहौल बिगाड़ सकते हैं। राज्य सरकार को बड़े स्तर पर ऐसे लोगों की पहचान, छानबीन करनी चाहिए, वरना आने वाले समय में शांत राज्य में समस्याएं खड़ी हो सकती है। ये बेहद गंभीर मामला है और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि हमारे यहाँ विपक्ष भी वर्तमान में कह रहा है कि हम सरकार के साथ हैं और इस तरीके की वेरिफिकेशन होनी चाहिए, लेकिन वेरिफिकेशन होनी चाहिए, राजनीति नहीं होनी चाहिए। इस विशेष कार्यक्रम में इतना ही, दीजिए मुझे इजाजत। जय हिंद।